दोस्तों, ज़्यादातर लोग जब भी घर पे घी बनाते हैं तो वो मलाई को गर्म करके उसी में से ही घी बनाते हैं, लेकिन ये प्रॉपर प्रोसेस नहीं है घी बनाने की। ये ज़्यादा टाइम और गैस दोनों की बर्बादी करता है। तो आज मैं आपको एक सिंपल और आसान सी रेसिपी दिखाऊंगी। आप पहले फ्रिज में से मलाई को बाहर निकाल दीजिए, उसमें थोड़ा सा दही डाल के उसे दो दिन के लिए बाहर रखिए। दिन में एक दो बार इसे मिक्स कर लीजिएगा। बाहर निक दो दिन के बाद आपको इसमें तीन से चार ग्लास पानी डालना है और ब्लेंड करना है। तो ब्लेंड करते वक्त इस तरीके से बटर ऊपर आएगा। अगर गर्मियों के सीज़न में आप बटर बनाते हैं तो इसमें थोड़ी सी बर्फ़ डाल दीजिए, और अगर सर्दियों के मौसम में आप इस तरीके से घी बनाते हैं तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल दीजिए। तो इसकी वजह से जल्दी से जो बटर है वो छाछ से सेपरेट हो जाएगा और पूरा ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ मेरा पूरा बटर बाहर आ गया है। अब ये छाछ को आप यूज़ भी कर सकते हैं, और अगर आपको नहीं पसंद तो इस तरीके से मैंने उसे फेंक दिया है। और बाद में इसमें दो से तीन बार साफ़ पानी डाल के मैं इस बटर को वॉश कर लूँगी, ताकि बटर के अंदर अगर कुछ भी वो छाछ के पार्टिकल या तो फिर दही के कुछ पार्टिकल है तो वो सारे साफ़ हो जाएंगे और हमें बिल्कुल साफ़ मक्खन मिल जाएगा। तो मक्खन साफ़ हो जाने के बाद मैंने उसे गैस पे चढ़ा दिया है। दो मिनट के लिए उसे गैस पे गरम कीजिए, इस तरीके से बबल हो जाए, बाद में उसे ठंडा हो कर लीजिए। ठंडा करने के बाद उसे ढक के फ्रिज में रखना है चार घंटे के लिए। चार घंटे के बाद आप देखेंगे तो घी जो है, बटर हमारा इस तरीके से जम जाएगा। तो इसे एक तरीके से ये जो मैंने चम्मच की मदद से इसे साइड में से निकाला है, इस तरीके से होल बनाइए और पूरा पानी जो है नीचे होगा वो सारा निकाल लीजिए। तो हमें सिर्फ अब मिला है वो प्योर बटर है, जो मेल्टेड बटर था वो जम गया, तो वो प्योर घी ही है। पानी तो हमने सेपरेट कर लिया। तो अब जब हम इसे घी बनाने के लिए गैस पे रखेंगे तो ज़्यादा टाइम ही नहीं लगेगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा पानी नहीं है। तो ये पाँच से सात मिनट में घी बन के रेडी हो जाएगा और इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही लाजवाब है।